Very good morning my friends, welcome back to my channel. I hope आप लोग को वीडियोज अच्छे लग रहे हैं, तो please like share and subscribe करना ना भूलिए। आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम लोग देखने वाले हैं how to install FortiGate firewall on EVE-NG without license issue. कैसे कि, किसी बिना license के इशू के हम लोग FortiGate firewall को EVE-NG पे इंस्टॉल करेंगे, उसके बारे में हम लोग लैब के थ्रू देखने वाले हैं। तो लैब स्टार्ट करने के पहले हमें कुछ pre installed software setup softwares की जरूरत पड़ेगी, जिसमें VMware है। VMware हमारे लोकल सिस्टम पे इंस्टॉल्ड होना चाहिए, EVE-NG हमारे सिस्टम पे इंस्टॉल्ड होना चाहिए, एंड WinSCP हम लोग जो ओपन सोर्स है आप गूगल से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो, एज ए FTP use कर रहे हैं। फिर लास्ट में हमें FortiGate firewall के VM image की जरूरत पड़ेगी। तो FortiGate firewall के VM image को आप कहाँ से बेसिकली डाउनलोड कर सकते हो, तो उसके लिए मैं क्या इस ये जो वीडियो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं URL provide करने वाला हूँ, तो आप google drive से भी डाउनलोड कर सकते हो, अदरवाइज आप Fortinet के डायरेक्ट लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हो Forti-cloud पे जाके, ठीक है। तो Forti-cloud पे वैसे भी आपको जाके रजिस्टर करना पड़ेगा Forti-cloud के वेबसाइट पे, क्योंकि वो हमारा जो license जब हम लोग ये करेंगे अपडेट करेंगे तो उस समय हमें Fortinet का अकाउंट की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली अभी अगर मैं राइट क्लिक करके और नोड ऐड करता हूँ FortiGate firewall का, तो आप देखोगे ये ग्रेड आउट है, मतलब कि कोई भी अभी FortiGate का इमेज एडेड नहीं है EVE-NG में। मैं क्या करता हूँ, सिंपली चलता हूँ सबसे पहले WinSCP पे, ठीक है। WinSCP पे मैं लॉगिन करता हूँ, मैंने अपना पासवर्ड डाला, आप अपना पासवर्ड डाल सकते हो। एंड जब मैं लॉगिन करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा लेफ्ट साइड का ये है, ये हमारा लोकल सिस्टम है, एंड जो राइट साइड है ये हमारा EVE-NG का सर्वर एक्सेस है, ठीक है। तो बेसिकली हमें करना क्या है, हमारे लोकल सिस्टम से एक फाइल ट्रांसफर करना है, इमेज ट्रांसफर करना है Fortinet firewall का इसमें EVE-NG के सर्वर में, ठीक है। तो हम लोग सिंपली ड्रैग एंड डाउन कर ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, बट मेरे पास इमेज ऑलरेडी अवेलेबल है। मैं इसको क्या करता हूँ कि सबसे पहले मैं इसको एक्सट्रैक्ट करता हूँ यहाँ पे, एंड एक्सट्रैक्ट करने के बाद ये स्टैंडर्ड इसका नेमिंग कन्वेक्शन होता है, ठीक है। ये जो कि ऑलरेडी EVE-NG के द्वारा सेटअप है। अगर आप EVE-NG के इस पे जाओगे, वेबसाइट पे जाओगे और वहाँ पे नोमेनक्लेचर देखोगे कैसे हमें मतलब कि इन सारे इसको ये करना है, नेमिंग करना है, तो अगर आप Fortinet यहाँ पे सर्च करते हो और अगर स्क्रॉल अप करते हो तो जो फोल्डर का नेम है, जो हमारा फोल्डर होगा, सबसे पहले तो कोई भी इमेज क्या है उसको एक फोल्डर के अंदर रखना है, ये स्टैंडर्ड सेट है। कैसे हमें किस टाइप से इमेज को कीप करना है, किस टाइप से फोल्डर का नाम रखना है एंड किस टाइप से इमेज का नाम रखना है एंड कैसे हम लोगों को उसको ट्रांसफ़र करना है, ये सारा स्टैंडर्ड प्रोसेस है। तो सबसे पहले हमें एक फोल्डर बनाना है, ठीक है, और उस फोल्डर के अंदर हमें जो हमारा इमेज है FortiGate का इमेज उसको रखना है। अब फोल्डर का नेमिंग कैसे होना चाहिए, तो फोल्डर का नेमिंग बेसिकली फोर्टिनेट डैश करके होना चाहिए, ठीक है। तो मैं नेम देता हूँ यहाँ पे, मैं बेसिकली क्या करता हूँ, मैं यही फोर्टिनेट डैश करके है, मैं इसी नेम को कॉपी करता हूँ और यहाँ पे एक न्यू फोल्डर बनाता हूँ सेम नेम से, ठीक है। तो फोल्डर तो हमारा बन गया। अब जो हमारा इमेज है, इमेज को कैसे रखना है, इमेज का देखिए ये जो है ये हमारा इमेज नेम हो गया एंड एक्सटेंशन क्या हो जाएगा हमारा डॉट क्यू काउ टू। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो हमारा इमेज जो है ये ऑलरेडी जो स्टैंडर्ड रिक्वायर्ड नेम है उसमें है। मैंने क्या किया कि ये जो इमेज था जो मैंने फोल्डर बनाया उस फोल्डर के अंदर मूव कर दिया। अब हम लोग चलते हैं वापस विन एस सी पी पे एंड देखते हैं हमारा ऑलरेडी ये फोल्डर रेडी है, स्टैंडर्ड मतलब क्या रिक्वायरमेंट है E V G, E V N G के हिसाब से। अब मैं क्या करूंगा, सिंपली इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करूंगा हमारे Eveng के सर्वर में। ये सब मतलब कि ये फोल्डर बनाना, फोल्डर का नेम चेंज करना एंड जो हमारा FortiGate का firewall का इमेज है ये इसका नेम चेंज करना हम लोग जी यू आई से, सॉरी सी एल आई से भी कर सकते हैं, बट Eveng के विन एस सी पी के थ्रू क्या है ये इजी है। इजीली हम लोग क्या करेंगे, अपने लोकल सिस्टम में नेमिंग कन्वेंशन चेंज करेंगे, नोमेनक्लेचर चेंज करेंगे एंड उसके हिसाब से हम लोग क्या कर देंगे, ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। एंड कोई भी जब नया इमेज हम लोग अपने Eveng के सर्वर पे ऐड करते हैं तो उसके उसके बाद हमें बेसिकली क्या करना रहता है, हमें फिक्स परमिशन कमांड चलाना रहता है। तो मैंने Eveng के सर्वर को ऑलरेडी मैंने एक्सेस कर रखा है with the help of C L I और मैं क्या करता हूँ, फिक्स परमिशन कमांड चला रहा हूँ, ठीक है। फिक्स परमिशन कमांड मैंने रन कर दिया है। इतने में मैं क्या करता हूँ, अपने Eveng के जो हमारा मतलब कि जी you I access है उसको मैंने रीलोड कर दिया और देखते हैं हमारा जो फिक्स परमिशन कमांड था वो ऑलरेडी एग्जीक्यूट हो गया है। अब हम लोग क्या करते हैं, फिर से नोड ऐड करने का कोशिश करते हैं। तो अब हम लोग फिर से FortiGate ये करते हैं और देखिए ये यहाँ पे FortiGate का ऑप्शन दिखाने लगा। पहले क्या ये ऐसा कुछ दिख रहा था जो कि ऐड करने लायक नहीं था, ग्रेड आउट था। तो FortiGate का इमेज हमारा ऐड हो गया। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो ये देखो हमारा जो जिस नाम से हमने फोल्डर बनाया था उसी नाम से हमारा इमेज आया है। तो मैं क्या करता हूँ, इमेज ऐड करता हूँ। बेसिकली मैंने एक इमेज ले लिया एंड मैं क्या करता हूँ, इस इमेज को एक्सेस करके देखता हूँ कि इसमें क्या मतलब कि हमारा license इशू है क्या है, वो सारा कुछ हम लोग अब देखने वाले हैं। हमारा इमेज जो है वो इंस्टॉल्ड हो गया, पहला पार्ट हमारा खत्म हो गया। तो मैं उसके लिए क्या कर रहा हूँ, बेसिकली एक मैनेजमेंट क्लाउड ले रहा हूँ, ठीक है, और मैंने इसका आइकॉन चेंज कर दिया। बेसिकली इंटरनेट है एंड इसी के थ्रू हम लोग इस firewall को एक्सेस करने वाले हैं। जब भी आप इंटरनेट को FortiGate firewall पे कनेक्ट करो, ठीक है, तो पोर्ट वन पे कनेक्ट करना। पोर्ट वन क्या रहता है, डीएचसीपी में रहता है। ये ऑटोमेटिकली क्या करेगा, हमारा जो network हमने कनेक्ट किया है, ये जो हमने अभी क्लाउड लिया है इससे कनेक्ट किया, तो ये क्लाउड से ऑटोमेटिकली आईपी ले लेगा, क्योंकि ये जो क्लाउड है ये वीएमवेयर में, ये भी डीएचसीपी में as a DHCP server configured है, ठीक है। मैं आपको दिखा दूं, अगर वीएमवेयर में जाओगे आप, एडिट में जाओगे, वर्चुअल network एडिटर में जाओगे एंड अगर आप वीएमनेट एट देख रहे हो, ठीक है, तो यहाँ पे क्या देखोगे आप, डीएचसीपी इनेबल्ड है, तो इसलिए ये ऑटोमेटिक आईपी प्रोवाइड कर देगा। एंड किस सीरीज में आईपी प्रोवाइड करेगा, तो ये कुछ हमारा 192.168.33.0 के सीरीज में आईपी प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो आई होप ये समझ में आ गया होगा आपको। मैं वापस चलता हूँ यहाँ पे। मैंने क्या किया कि फोर्टिनेट का firewall ऐड किया एंड इसको स्टार्ट कर दिया। अब जो हमारा ये क्लाउड है, नेक्स्ट हॉप है, इस नेक्स्ट हॉप का जो आईपी रहेगा वो रहेगा हमारा 192.168.33.2 एंड 33.2 क्यों रहेगा ये मैंने आपको बहुत बार बता रखा है, तो प्लीज़ आप पिछले वीडियोस को रेफर कीजिए, उसमें आपको पता चलेगा कि क्यों हमारा नेक्स्ट हॉप जो है वो सेम सबनेट में डॉट टू में है, ठीक है। तो मैंने FortiGate firewall को ऑन किया था, मैं क्या कर रहा हूँ, इसका सी एल आई एक्सेस ले रहा हूँ और ये ऑलरेडी firewall हमारा स्टार्ट हो गया। तो जब firewall स्टार्ट हो जाता है तो जो इसका डिफ़ॉल्ट आईडी होता है वो एडमिन होता है एंड पासवर्ड कुछ भी नहीं होता है, ब्लैंक होता है, तो हमें सिंपल इंटर करना रहता है। मैं क्या करता हूँ, एडमिन एंड पासवर्ड सिंपली मैंने एंटर किया। न्यू पासवर्ड पूछ रहा है, मैंने दिया वन टू थ्री, आप अपने हिसाब से दे सकते हो, ठीक है। अब मैंने firewall को तो सी एल आई से एक्सेस कर लिया, अब इस पे कौन सा आईपी असाइंड है वो देखने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, एक कमांड रन करना पड़ेगा। और वो कमांड क्या है, शो सिस्टम इंटरफेस एंड जब आप इतना कमांड करके एंड क्वेश्चन मार्क इस पे मारोगे तो आपको सिंपली ये दिखा देगा कि कौन सा आईपी आपके पोर्ट वन पे। देखिए अब हमारा पोर्ट वन जो था यही था ना, पोर्ट वन पे हमारा कौन सा आईपी असाइंड है, ये 137.137 किस सीरीज में, सेम सीरीज में जो हमारा हमने क्लाउड लिया था उस क्लाउड के सेम सीरीज में हमें 137 का आईपी मिला है। तो मैं क्या करता हूँ, इस आईपी के थ्रू मैं अपने firewall को जीयूआई एक्सेस करके देखता हूँ कि एक्सेस हो रहा है कि नहीं। तो देखिए ये जीयूआई जो पेज था वो ओपन हो गया। तो ये तो था हमारा FortiGate firewall installation part on EVE-NG। अब देखिए लॉगिन करने के बाद अब आ रहा है हमारा license इशू। तो ये है हमारा सेकेंड पार्ट, वीडियो का जो है वो सेकेंड पार्ट है। अब कैसे इस license इशू को हमें रिजॉल्व करना है उसके बारे में हम लोग देख रहे हैं। तो सबसे पहले जब भी आप license इशू को रिजॉल्व करने जाओगे, या तो आपके पास फुल license है तो आप उसको यूज करने वाले हो, ठीक है, या आपके पास फुल license है तो आप उसको यूज करने वाले हो, या फिर आप इवेल्युएशन license यूज करने वाले हो। तो हमारे पास तो फुल license है नहीं, तो हम लोग यूज करेंगे इवेल्युएशन license. तो जब इवेल्युएशन license पे आप क्लिक करोगे, ठीक है, तो यहाँ पे देखो क्या आप देख रहे, क्या दिखाई दे रहा है आपको, log in to FortiCare to activate VM trial, ठीक है। जो ट्रायल license है उसको आपको एक्टिवेट करने के लिए आपको जो Forti-cloud हमारा है, FortiCare जो हमारा ये है, जो पोर्टल है, उसका हमें आईडी एंड पासवर्ड चाहिए होगा। तो आप लोग ये कहाँ से रजिस्टर कर सकते हो, तो बेसिक सिंपली आप कहाँ पे जाओगे, आप जाओगे, मैं ये लिंक भी आपको शेयर करने वाला हूँ, ये Forti-cloud का लिंक है। आप सिंपली अगर आप गूगल में भी जाते हो सिंपली और यहाँ पे FortiGate टाइप करते हो, जो फर्स्ट वाला पेज आ रहा है, फर्स्ट वाला जो यूआरएल आ रहा है, उस पर जब आप क्लिक करोगे, ठीक है, एंड मेरा ये ऑलरेडी लॉगिन है, मैं इसको लॉग आउट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो Forti-cloud लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है, आप इस पे जब क्लिक करोगे तो ये यहाँ पे आपको create account का ऑप्शन दे रहा है। तो यहाँ से आप फोर्टी मैनेजर के साथ, Forti-cloud के साथ क्या कर सकते हो, अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। और वही सेम अकाउंट हम लोग कहाँ यूज करने वाले हैं, हम लोग अपने license को एक्टिवेट करने के लिए। तो license एक्टिवेट करने के पहले मैं क्या करने वाला हूँ, मैं firewall पे कुछ चेंजेस करने वाला हूँ। सबसे पहले तो जो हमारा इंटरफेस था, जो पोर्ट वन है, पोर्ट वन पे जो आईपी हमें असाइन हुआ था, उस आईपी, वो जो आईपी है, अगर अभी आप देखोगे तो ये डीएचसीपी में है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, मैं इसको स्टैटिक मोड में ये करूँगा एंड स्टैटिक मोड में करने के बाद मैं सेम आईपी असाइन करूँगा, ठीक है, उस इंटरफेस को। एंड मैं क्या करूँगा, ये सारे जो सर्विसेज हैं अलाउ करूँगा मैं उस इंटरफेस पे। फिर मैं क्या करूँगा, राउटिंग कॉन्फ़िगर करूँगा टुवर्ड्स हमारा जो गेटवे है उधर। एंड फिर मैं डीएनएस कॉन्फ़िगर करूँगा, वो 192.168.33.2 है। मैंने बहुत सारे वीडियो में बता रखा है क्यों ये डॉट टू में आता है, तो आप लोग प्लीज़ वीडियो रेफर कीजिए। अब मैंने क्या किया है, मैंने ऑलरेडी ये टेम्पलेट बना रखा है, ठीक है। आप टेम्पलेट कॉपी कर सकते हो, आप टेम्पलेट ये कर सकते हो, यहाँ से आप अपना टाइप कर लेना। मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली इसको कॉपी कर रहा हूँ एंड कॉपी करके मैं ये कमांड्स एग्जीक्यूट करने वाला हूँ अपने firewall पे। मैं वापस लॉगिन करता हूँ, लॉग आउट हो गया था। एंड मैंने ये क्या किया, ये सारे कमांड्स मैंने एग्जीक्यूट कर दिए। अब मैं चलता हूँ अपना जो जीयूआई मैंने लॉगिन कर रखा था firewall पे। मैं firewall पे बेसिकली अपना जो आईडी है, जो मैंने Forti-cloud पे रजिस्टर कर रखा है, वो आईडी मैं डालता हूँ एंड पासवर्ड डालता हूँ एंड देखता हूँ कि license एक्टिवेट होता है कि नहीं। मैं इसको ओके करके देखता हूँ। आईडी पासवर्ड मैंने डाला, ये बोल रहा है कि अगर license आप अपडेट करने जा रहे हो तो सिस्टम रिबूट होगा, आप कंटिन्यू करना चाहते हो? मैंने बोला ओके यस। अब मैंने ओके बोला और देखिए सिस्टम हमारा जो है ये सिस्टम रिबूट हो गया, ठीक है। अब रिबूट होने के बाद देखते हैं कि हमारा जो license का इशू था वो रिजॉल्व हुआ है कि नहीं। तो ये सिस्टम रिबूट हो जाने दीजिए। आप यहाँ सी एल आई पे भी देख सकते हो कि हमारा सिस्टम रिबूट हो रहा है। अगर आप देखोगे, ये देखो booting from hard disk, system is starting, ठीक है। तो ये सारे जो रिबूट के प्रोसेस हो रहे हैं वो सारे आप सी एल आई के थ्रू भी देख सकते हो। ये देखिए अब रिबूट हुआ तो इसको एक सीरियल नंबर असाइन हुआ, सीरियल नंबर असाइन हो गया। अभी देखते हैं, अभी firewall मेरा पूरा, हाँ देखिए firewall मेरा पूरी तरह से रिबूट हो गया। मैं क्या करता हूँ, लॉगिन करने के लिए ट्राई करता हूँ। एडमिन पासवर्ड मेरा था 123, मेरा firewall लॉगिन हो गया। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे भी इसको, ये ऑलरेडी रिफ्रेश हो गया। यहाँ पे जी यू आई पे मैं लॉगिन करने के लिए कोशिश करता हूँ, एडमिन एंड पासवर्ड जो मेरा था 123, मैंने लॉगिन कर लिया। अब देखिए फर्स्ट टाइम हम लोग लॉगिन कर रहे हैं तो ये सेटअप का मांग रहा है, तो मैं बोलता हूँ बिगेन एंड ये होस्ट नेम जो है मैं कुछ अपने हिसाब से सिंपल रख ले रहा हूँ, आप अपने हिसाब से रख सकते हो। F G dash F W, okay, optimal, okay and ये कुछ उसका नोटिफिकेशन है, पॉपअप है जो फोर्टी ओ एस 7.0 के बारे में बता रहा है। एंड ये ओके करने के बाद ये देखिए हमारा जो FortiGate firewall था उसका डैशबोर्ड ओपन हो गया। तो हमारा जो license इशू था वो भी रिजॉल्व हो गया। आप देखिएगा तो यहाँ पे अगर आप क्लिक कीजिएगा तो ये इवेल्युएशन license है, ठीक है। यहाँ पे दिखाते हैं हम आपको, ये देखिए नोटिफिकेशन में अगर आप क्लिक करोगे, ये देखो इवेल्युएशन license है एंड ये लाइफ टाइम ये है। This license does not expire, limitation of the evaluation license, इसके कुछ लिमिटेशंस भी हैं, ठीक है। बट आप इस पे आराम से FortiGate का लैब कर सकते हो, आप मतलब कि 99% चीज़ों को इस पे सीख सकता।